अब बच्चों, हम जब चुंबक के चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय सुई को मूव करते हैं तो हम देखते हैं कि चुंबकीय सुई उसके प्रभाव से विक्षेपित हो रही है। लेकिन जब चुंबकीय सुई को बहुत दूर ले जाया जाता है तो फिर वह चुंबक के उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव को नहीं बताती, या यूँ कहे कि उसके प्रभाव से वो हट जाती है और उस समय वो पृथ्वी के ज्योग्राफिकल नॉर्थ और साउथ को बताती है। वो पृथ्वी के ज्योग्राफिकल नॉर्थ और साउथ को बता रही है। ऐसा क्यों? क्योंकि पृथ्वी सबसे बड़ा चुंबक है और इसमें भी दो ध्रुव हैं, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। इसीलिए जब चुंबक का प्रभाव खत्म हो जाता है तो वो पृथ्वी के चुंबकीय प्रभाव में आ जाती है और इसीलिए चुंबकीय सुई अब पृथ्वी के ज्योग्राफिकल नॉर्थ और साउथ को बताती है। बच्चों, मैं यहाँ पर एक शब्द यूज कर रही हूँ, ज्योग्राफिकल नॉर्थ और साउथ, यानी कि भौगोलिक उत्तर और दक्षिण। पृथ्वी की जब हम बात करें तो इसमें दो ध्रुव होते हैं, उत्तर और दक्षिण। एक तो जो हम लोग दिशा बताते हैं, जैसे हमारे पास चार दिशाएँ, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। तो ये जो उत्तर और दक्षिण है, इसे हम भौगोलिक उत्तर और दक्षिण के नाम से जानते हैं। और दूसरा मैग्नेटिक नॉर्थ एंड साउथ, यानी हम पृथ्वी को एक चुंबक के रूप में कंसीडर करते हैं तो इसका चुंबक कुछ इस प्रकार होता है। यहाँ पे हम देखें कि ये दक्षिण और उत्तर की दिशा चेंज रहती है, रिवर्स रहती है। जहाँ हम भौगोलिक उत्तर की बात करते हैं वह पृथ्वी के चुंबक का दक्षिण होता है, और जहाँ भौगोलिक दक्षिण की बात करते हैं वहाँ पृथ्वी के चुंबक का उत्तर होता है। अब इससे निकलने वाली बल रेखाएं कैसी होंगी, इमेजिन करिए। हम जानते हैं कि बल रेखाएं हमेशा उत्तर से दक्षिण की ओर जाती हैं, इसलिए जब हम पृथ्वी की चुंबकीय बल रेखाओं को देखें तो ये दक्षिण से उत्तर की ओर निकलती हुई नजर आती है। तो कभी बच्चे ये चित्र देखकर कंफ्यूज हो जाते हैं, क्या ये चित्र उल्टा है? पर ये चित्र बिल्कुल सही है, क्योंकि पृथ्वी को यदि हम चुंबक के रूप में इमेजिन करें तो वह चुंबक उल्टा स्थित है, यानी कि पृथ्वी के ज्योग्राफिकल नॉर्थ साउथ से जस्ट विपरीत है। इसलिए जब इसकी बल रेखाएँ हम बनाएंगे तो ये दक्षिण से निकलते हुए उत्तर की ओर प्रवेश करेंगे, पृथ्वी के बाहर। और पृथ्वी के अंदर यदि हम बात करेंगे, यानी कि यदि हम पृथ्वी के गर्भ में जाएंगे, तब ये हो जाएंगे उत्तर से लेकर दक्षिण की ओर। अब मान लीजिए पृथ्वी की सतह पर एक चुंबक रखा गया है, इसका अपना एक क्षेत्र है और ये चुंबक सदैव ही पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के अंदर ही रहेगा। अब हम एक चुंबकीय सुई को मूव कर रहे हैं, चुंबक के पास से इसे धीरे-धीरे दूर लेते जा रहे हैं। जहां चुंबक का प्रभाव खत्म होगा वहां पृथ्वी का प्रभाव शुरू। लेकिन इनके बीच में कहीं पर एक ऐसा बिंदु मिलेगा जहां पर चुंबक का चुंबकीय बल और ये पृथ्वी का चुंबकीय बल दोनों एक दूसरे के बराबर और जस्ट विपरीत हो जाएंगे।
उस समय ये चुंबकीय सुई डिफ्लेक्शन देना बंद कर देती है, क्योंकि वो यहाँ पर दो बराबर और विपरीत बल के प्रभाव में रहती है और दो बराबर और विपरीत बल किसी बिंदु पर काम करे तो वहाँ पर उसका कुल योग या परिणाम शून्य हो जाता है। तो वहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र मौजूद होते हुए भी चुंबकीय क्षेत्र का मान शून्य हो जाता है और चुंबकीय क्षेत्र का मान शून्य हो जाएगा तो ये चुंबकीय सुई कोई भी विक्षेप नहीं देगी और इस बिंदु को हम कहते हैं उदासीन बिंदु। तो इस चुंबक के दोनों ओर ही हमको उदासीन बिंदु मिलेंगे। अब किस साइड उदासीन बिंदु मिलेगा ये हम देखते हैं। इसके लिए हमें चुंबक को पृथ्वी के सापेक्ष देखना पड़ेगा कि वो किस दिशा पे रखा है। जब हम चुंबक के उत्तर को पृथ्वी के भौगोलिक उत्तर की ओर रखते हैं तो यहाँ पे उदासीन बिंदु अलग जगह पे मिलेगा, लेकिन जब चुंबक के उत्तर को पृथ्वी के भौगोलिक दक्षिण की ओर रखते हैं तो इसका उदासीन बिंदु कहीं अलग स्थिति में मिलेगा। तो बच्चों, हम एक क्रियाकलाप करते हैं जिसमें एक चुंबक के चारों ओर हम चुंबकीय क्षेत्र भी बनाएँगे और साथ-साथ इस क्षेत्र में उदासीन बिंदु भी खोजेंगे। तो पहली स्थिति में हम चुंबक के उत्तर को पृथ्वी के ज्योग्राफिकल नॉर्थ की तरफ रखते हैं।
बच्चों, क्या आप जानते हैं हमारी पृथ्वी भी एक चुंबक की तरह कार्य करती है। ये जो चुंबक है, इसके चारों तरफ आप जो क्षेत्र देख रहे हैं, यहाँ भी दो चुंबकीय बल कार्य कर रहे हैं, एक इस चुंबक के द्वारा और एक पृथ्वी के द्वारा। यहाँ हमें ऐसे बिंदु प्राप्त होंगे जहाँ पर चुंबक के द्वारा लगाया गया चुंबकीय बल और पृथ्वी के द्वारा लगाया गया चुंबकीय बल समान और विपरीत होगा। उस बिंदु पर कोई चुंबकत्व नहीं रहेगा और ऐसे बिंदु को हम उदासीन बिंदु कहते हैं। चलिए इस चुंबकीय क्षेत्र में हम उस बिंदु को ढूंढते हैं। उसके लिए हमें क्या करना होगा, फिर से चुंबकीय सुई की मदद लेंगे और इस चुंबकीय सुई को देखिए, यहाँ पर आपको इन जो बल रेखाएं हैं, ये जो वक्रीय हैं, इनसे एक क्षेत्र दिख रहा होगा। ये देखिए, ये एक क्षेत्र, ये एक क्षेत्र। इस क्षेत्र में उस बिंदु को हमको ढूंढना है। तो इस क्षेत्र पे इस चुंबकीय सुई को रखिए और इस आलपिन की मदद से आपको ये करना है कि इसे इस प्रकार सुई के ऊपर रखकर क्लॉकवाइज एक बार घुमाइए और एक बार एंटी क्लॉकवाइज घुमाइए। देखिए कि क्या ये सुई आपकी आलपिन के साथ घूमती है। इसे देखते हैं, ये देखिए यहाँ नहीं घूम रही है। थोड़ा और स्थान बदल कर देखिए, नहीं घूम रही है।
यहाँ भी नहीं घूम रही है। आपको इस क्षेत्र पर चुंबकीय सुई को अलग-अलग स्थानों पर रखकर देखना होगा। देखिए, यहाँ पर देखते हैं, ये देखिए, ये जो है हमारी आलपिन के साथ चुंबकीय सुई क्लॉकवाइज भी घूम रही है और एंटी क्लॉकवाइज भी घूम रही है। तो ये हमें मिल गया उदासीन बिंदु। देखिए, फिर से देखिए, ये देखिए, और फिर आपको इस तीर पर आलपिन की इस नोक को ऐसे रखना है और फिर घुमाना है। तो देखो बच्चों, इस प्रकार हमने ये उदासीन बिंदु प्राप्त किया। तो बच्चों, हमें उदासीन बिंदु मिल गया है। अब इस बिंदु को यदि हमें इसमें निशान लगाना है तो कैसे करना पड़ेगा? ये तो पूरी चुंबकीय सुई यहाँ रखी हुई है। तो हम एक काम करते हैं, देखिए इसके चारों तरफ, इस चुंबकीय सुई के चारों तरफ ऐसे निशान लगा दीजिए। ये निशान हम लगा देते हैं इस प्रकार से। और अब इस स्केल की सहायता से आप दो लाइन इस तरह खींच लीजिए और ये जहाँ इंटरसेक्ट करेंगे, जहाँ प्रतिच्छेद करेंगे, वही बिंदु आपको उदासीन बिंदु के रूप में मिलेगा। ठीक है, तो ये बिंदु हमको उदासीन बिंदु के रूप में मिल गया। इसको हम ऐसे गोला बनाकर यहाँ बीच में दिखा देते हैं। ठीक है, आपको पता है ये जो क्षेत्र आपको यहाँ चुंबकीय बल रेखाओं से घिरा हुआ दिख रहा है, यहाँ भी आपको एक और उदासीन बिंदु मिलेगा। पर अब आपको क्या करना है, अब आपको अपनी शाला में एक चुंबक लेकर बहुत सारी चुंबकीय बल रेखाएं खींचनी है और जब आपको इस प्रकार का क्षेत्र मिल जाए तो वहां आपको दोनों उदासीन बिंदुओं को ढूंढना है।
तो बच्चों, इस क्रियाकलाप द्वारा हमने जब चुंबक को पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव की तरफ उसका उत्तरी ध्रुव रखा था तो उसके लिए चुंबकीय बल रेखाएं बनाई और यहाँ हम देख रहे हैं कि उदासीन बिंदु इस चुंबक के लंब अर्धक पर प्राप्त हो रहा है, दोनों साइड। लंब अर्धक मतलब एक ऐसी रेखा जो चुंबक के लंबवत हो और चुंबक को बीचों बीच काटती हो, यानी कि दो भाग में विभाजित करती हो। यहाँ पर ये उदासीन बिंदु इसके लंब अर्धक पर क्यों प्राप्त हुए? यहाँ हम देखें तो चुंबक का जो चुंबक की जो बल रेखाएं थी वो उत्तर से दक्षिण की ओर आ रही थी। इस चित्र में हम देखेंगे तो ये ऊपर से नीचे की ओर आ रही है और पृथ्वी की बल रेखाएं दक्षिण से उत्तर की ओर जा रही हैं, यानी कि ऊपर की ओर। तो यहाँ जहाँ ये दोनों विपरीत दिशाएं में है, यानी कि ये चुंबक का ऊपर से नीचे की ओर और पृथ्वी का नीचे से ऊपर की ओर, इसी बिंदु पर ही ये दोनों चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे के विपरीत हैं और किसी बिंदु पर ये समान भी हो जाएंगे। इसीलिए हमको जो उदासीन बिंदु है वो इस चुंबक के लंब अर्धक पर प्राप्त होगा, दोनों ओर।
लेकिन जब हम चुंबक को पलट देते हैं, यानी कि चुंबक का उत्तरी ध्रुव पृथ्वी के दक्षिणी ध्रुव की ओर रख देते हैं, उस कंडीशन में यदि हम चित्र अनुसार देखें तो यह चुंबकीय बल रेखाएँ चुंबक की उत्तर से दक्षिण जा रही हैं, तो चित्र अनुसार ये नीचे से ऊपर की ओर है। और यदि हम पृथ्वी के लिए देखें तो ये भी नीचे से ऊपर की ओर है। तो यदि इसके लंब वर्धक पर देखेंगे तो ये दोनों बल रेखाएँ एक दूसरे के समांतर हो जाएँगी, इसलिए इस स्थिति में तो ये एक दूसरे को कभी भी नगण्य नहीं करेंगी। यदि हम इसके अक्ष पर देखें, चुंबकीय अक्ष पर, चुंबकीय अक्ष एक ऐसी काल्पनिक रेखा है जो चुंबक के दोनों ध्रुवों से होकर गुजरती है। तो यदि हम इसके अक्ष पर देखें, ऊपर हम देख रहे हैं तो चुंबक की बल रेखाएँ ऊपर से नीचे की ओर आ रही हैं और पृथ्वी की बल रेखाएँ नीचे से ऊपर की ओर जा रही हैं। तो इस बिंदु पर ये एक दूसरे को कैंसिल करेंगी क्योंकि ये विपरीत होंगी और किसी बिंदु पर ये बराबर होंगी, और इसीलिए यहाँ पर उदासीन बिंदु इस चुंबक के अक्ष पे प्राप्त होगा दोनों ओर। और बच्चों, ये प्रयोग आपके टेंथ के कोर्स में भी है। आपको प्रयोग ये दोनों ही करने होते हैं और मैग्नेटिक नीडल की सहायता से आपको उदासीन बिंदु की स्थिति ज्ञात करनी होती है। तो इस क्रियाकलाप के आधार पर इस प्रयोग को आप बहुत अच्छे से कर सकेंगे। बच्चों, पृथ्वी पर मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जो जिज्ञासु है और अपने जिज्ञासा को शांत करने के लिए ये निरंतर प्रयत्नशील रहता है, नए-नए प्रयोग करता रहता है और खोज करता रहता है। ये मनुष्य शुरुआत में प्रकाश के लिए सूरज पर निर्भर करता था और जब सूरज ढल जाता था, इसे ना चाहते हुए भी अपने सारे काम बंद करने पड़ते थे। पर धीरे से मनुष्य ने दो पत्थरों को टकराकर आग की खोज की और अब मनुष्य को चाहे दिन हो या रात हो, प्रकाश के लिए सूरज पर निर्भर नहीं रहना पड़ता, क्योंकि मनुष्य ने बल्ब और लाइट की खोज की। बड़े-बड़े शहरों में रात भर काम चलते हैं और ये संभव हो पाया है क्योंकि मनुष्य ने खोज की है ILECTRICITY की। आप भी मुझे देख पा रहे हैं, चाहे मोबाइल पे हो चाहे टीवी पर, ये तभी संभव हो पाया है जब ILECTRICITY की खोज हुई, क्योंकि ILECTRICITY के बिना ना तो टीवी चलता और ना ही मोबाइल चार्ज होता। तो ILECTRICITY के खोज के बाद मनुष्य के जीवन में क्रांतिकारी परिवर्तन हुए और जो काम असंभव समझा जाता था अब वो संभव होने लगे।
ये विद्युत यानी कि ILECTRICITY एक्चुअली एक ऊर्जा है जो कि आवेशों के प्रवाह के कारण उत्पन्न होती है और वर्तमान में हमारे अधिकतर काम इस ILECTRICITY पर ही निर्भर है। तो ILECTRICITY और चुंबकत्व दो अलग-अलग शाखाओं के रूप में अध्ययन किए जाने लगे, क्योंकि ILECTRICITY आवेशों के प्रवाह के कारण उत्पन्न होती है, जबकि चुंबकत्व चुंबक का एक गुण है। किसी ने भी इस ILECTRICITY और चुंबकत्व के बीच में संबंध की कल्पना भी नहीं की थी, लेकिन 1820 में हैंस क्रिश्चियन ऑर्स्टेड ने अपने प्रयोगों से इन दोनों के बीच में संबंध स्थापित किया। उन्होंने बताया कि किसी भी धारावाही चालक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है और इसे धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। बच्चों, आपने धारा के ऊष्मीय प्रभाव के बारे में जाना होगा कि जब धारा किसी वस्तु से प्रवाहित की जाती है तो वो वस्तु गर्म हो जाती है और धारा के ऊष्मीय प्रभाव का उपयोग करके कई हीटिंग एपरेटस बनाए जाते हैं, जैसे कि heater, iron, immersion rod, geyser. वैसे धारा का एक और प्रभाव भी है, धारा का रासायनिक प्रभाव, chemical effect of electric current, जिसके बारे में हम हायर क्लासेस में चर्चा करेंगे। तो धारा के चुंबकीय प्रभाव को सिद्ध करने के लिए ऑर्स्टेड ने प्रयोग किए थे। हम भी ऑर्स्टेड के प्रयोग को समझने के लिए एक छोटा सा सेटअप तैयार करते हैं, जिसे हम आसानी से अपने घर में या स्कूल के लैब में तैयार कर सकते हैं। तो आइए बच्चों, हैंस क्रिश्चियन ऑर्स्टेड के इस प्रयोग को हम इस एक्टिविटी के द्वारा समझने की कोशिश करते हैं। इस एक्टिविटी को करने के लिए हम लेंगे मैग्नेटिक नीडल, कैरम की कुछ गोटियां, कॉपर की तार और बैटरी जिसमें तार के साथ क्रोकोडाइल क्लिप लगी हो। ये चीज़ें आसानी से हमको अपने घर में भी मिल जाती हैं। कैरम की गोटियां हमने इसलिए लिया है क्योंकि ये लकड़ी के बने होते हैं और ये चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र दोनों से प्रभावित नहीं होते। कॉपर की तार जो हमने ली है वो मोटी तार है जिसका प्रतिरोध कम होगा और इसमें धारा का मान अधिक होगा। यहाँ पर बैटरी के लिए जो सेटअप लिया है वो सेलों से बना हुआ है ताकि हम अलग-अलग सेल को लेकर अलग-अलग धारा प्रवाहित कर सकें। जब हमें धारा का मान बढ़ाना हो तो हम सेल की संख्या बढ़ा देंगे जिससे कि तार में बहने वाली धारा का मान बढ़ जाएगा। और इस क्रोकोडाइल क्लिप की सहायता से हम इस तार में धारा को प्रवाहित करेंगे।
सबसे पहले हम ग्लू टेप की मदद से इन कैरम की गोटियों को फिक्स कर देते हैं और ये जो कॉपर की तार है मोटी वाली, इसे भी हम इस कैरम की गोटी के ऊपर इस ग्लू टेप से फिक्स कर देते हैं। अब ये जो चुंबकीय सुई है, इसको हम तार के नीचे रखेंगे। जब चुंबकीय सुई को तार के नीचे रखा जाएगा तो हम देखते हैं कि चुंबकीय सुई पृथ्वी के नॉर्थ और साउथ को दर्शाएगी, क्योंकि ये अभी पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव में है, इसलिए ये पृथ्वी के नॉर्थ और साउथ को दर्शाती है। अब हम इस सेल की सहायता से इस तांबे की तार में धारा को प्रवाहित करेंगे। हम क्रोकोडाइल क्लिप के दोनों सिरों को इस तार में जोड़ देते हैं, ए से धन सिरे को और बी से ऋण सिरे को। हमने देखा कि चुंबकीय सुई विक्षेपित हो जा रही है। जैसे ही हम इस क्रोकोडाइल क्लिप को इस तार से टच करते हैं, इस चुंबकीय सुई में विक्षेप प्राप्त होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इस चुंबकीय सुई में नॉर्थ और साउथ होते हैं और हम जानते हैं कि चुंबक को जब चुंबकीय सुई के पास लाया जाएगा तो उसके समान ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे और विपरीत ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। इसका मतलब यदि कोई चुंबक पास में लाया जाए तो ये चुंबकीय सुई विक्षेपित होती है। तो इससे हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जब इस तार में धारा को प्रवाहित किया जा रहा था तो वो चुंबक की तरह व्यवहार कर रही थी। जब हम 1.5 वोल्ट की दो सेलों को इस्तेमाल करके इस तार में से धारा प्रवाहित कर रहे थे तो इस चुंबकीय सुई में विक्षेप 54 डिग्री का मिला। अब हम इस तार से प्रवाहित होने वाली धारा की मात्रा को बढ़ा देते हैं। इसके लिए अब हम दो सेल और इस बैटरी में जोड़ देते हैं।
अब क्रोकोडाइल क्लिप की सहायता से इस तार को हम बैटरी से जोड़ते हैं और इस चुंबकीय सुई में विक्षेप देखते हैं। इस स्थिति में चुंबकीय सुई में विक्षेप का मान बढ़ गया। यहाँ पर डिफ्लेक्शन 62 डिग्री का मिला, यानी पहली वाली स्थिति से अधिक मिला। तो हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि धारा की मात्रा बढ़ाने पर चुंबकीय प्रभाव भी अधिक हो जाता है। अब हम इस चुंबकीय सुई को इस तार से दूर ले जाते हैं। हम ये देखते हैं कि चुंबकीय सुई को तार से दूर ले जाने पर इसमें विक्षेप कम होता है। जब हम इसको तार के पास लाते हैं तो इसमें विक्षेप अधिक दिखाई देता है। इसका मतलब चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता तार से दूर जाने पर कम हो जाती है। जब हम इस तार में से धारा प्रवाहित कर रहे थे और चुंबकीय सुई को इस तार के नीचे रखे थे, तब चुंबकीय सुई ईस्ट की ओर डिफ्लेक्ट हो रही थी। अब हम इस चुंबकीय सुई को तार के ऊपर रखते हैं। हमने ये देखा कि चुंबकीय सुई वेस्ट की ओर डिफ्लेक्ट हो रही है। इसका मतलब चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता तार के ऊपर और नीचे विपरीत दिशा में होती है। अब हम क्रोकोडाइल क्लिप की सहायता से इस तार में प्रवाहित होने वाली धारा की दिशा को बदल देते हैं। पहले धारा ए से बी की ओर प्रवाहित हो रही थी, अब धारा बी से ए की ओर प्रवाहित हो रही है और हमने देखा कि धारा की दिशा बदलने पर चुंबकीय सुई में विक्षेप की दिशा भी बदल जाती है। इससे यह निष्कर्ष निकाला जाता है कि धारा की दिशा बदलने पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भी बदल जाती है।
तो बच्चों, इस एक्टिविटी में हमने देखा कि जब तार के बगल में हमने चुंबकीय सुई रखी थी तो वो पृथ्वी के उत्तर और दक्षिण दिशा को दर्शा रही थी, लेकिन जैसे ही इस तार से धारा को प्रवाहित किए तो वो विक्षेपित हो गई, यानी कि वहाँ पर कुछ ना कुछ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ होगा, तभी तो चुंबकीय सुई विक्षेपित हुई। और जैसे जैसे हम धारा की मात्रा को बढ़ाते गए, इस चुंबकीय सुई में विक्षेप भी बढ़ता गया। और जैसे ही हम धारा की दिशा को पलट देते हैं, विपरीत कर देते हैं, तो इस चुंबकीय सुई में विक्षेप की दिशा भी विपरीत हो जाती है।
इसका मतलब इस तार में धारा के प्रवाह का प्रभाव इस चुंबकीय सुई पर पड़ता है, या यूँ कहें कि इस धारावाही चालक तार के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। क्योंकि हमने देखा कि जब हम सुई को दूर ले जा रहे थे तो सुई में विक्षेप कम हो रहा था, यानी इस तार के कुछ ही एरिया तक ही चुंबकीय क्षेत्र था, और हम यदि बहुत दूर ले जाते हैं सुई को तो वो फिर से पृथ्वी के उत्तर और दक्षिण दिशा को ही दर्शाने लगती है। तो हम यूँ कह सकते हैं कि इस तार के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा था, और इस प्रकार इस एक्टिविटी से हमने धारा के चुंबकीय प्रभाव को समझा। अब ये चुंबकीय क्षेत्र कैसा होगा, इसको जानने के लिए हम एक और एक्सपेरिमेंट करते हैं। हम एक धारावाही चालक तार लेंगे और उसके चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र किस प्रकार होगा इसको जानने के लिए लोहे के चूर्ण का इस्तेमाल करेंगे। यदि कोई चुंबकीय क्षेत्र होगा तो लोहे के चूर्ण में उसका प्रभाव जरूर पड़ेगा। पर हम यदि एक तार लेते हैं और इससे प्रयोग करते हैं तो हम जानते हैं कि एक तार से प्रवाहित होने वाली धारा का चुंबकीय क्षेत्र दुर्बल होगा, इसलिए हमको स्पष्ट परिणाम प्राप्त नहीं होंगे। तो या तो हम उस तार में धारा की मात्रा को बढ़ाएंगे, लेकिन अधिक धारा की मात्रा प्रयोग में इस्तेमाल करना हमारे लिए खतरनाक हो सकता है, ये सुरक्षित नहीं है। इसलिए हम क्या करते हैं, तारों की संख्या बढ़ा देते हैं। जितने तारों की संख्या होगी चुंबकीय क्षेत्र उतना ही प्रबल हो जाएगा। या यूं कहे कि एक तार से जितना चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, हम जितने तार लेंगे चुंबकीय क्षेत्र का मान भी उतना गुणा बढ़ जाएगा। तो इसके लिए ही हम यहाँ पर तार को कई फेरों में लपेट देते हैं। तो आइए बच्चों, इस एक्सपेरिमेंट को कर कर देखें।
ऑर्स्टेड के प्रयोग से हमने जाना कि किसी धारावाही तार के चारों ओर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान तार में प्रवाहित होने वाली धारा के मान के समानुपाती होता है। यदि एक सिंगल तार में 9 वोल्ट बैटरी की सहायता से धारा प्रवाहित करते हैं तो उससे उत्पन्न चुंबकीय प्रभाव दुर्बल होगा और प्रबल चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करने के लिए 10 एम्पियर या उससे अधिक उच्च दिष्ट धारा प्रवाहित करनी होगी, जो कि आपके लिए सुरक्षित नहीं। तो इसका हल ये है कि हम 50 फेरों वाली एक रेक्टेंगुलर यानी कि आयताकार फ्रेम लें। यह फ्रेम 50 धारावाही सीधी तार के बराबर होगी।
इस फ्रेम का चुंबकीय प्रभाव एक सिंगल तार में 50 गुना धारा प्रवाहित करने से उत्पन्न चुंबकीय प्रभाव के बराबर होगा। इसके लिए हम एक प्लास्टिक शीट लेंगे, जिसे कुछ कैरम की गोटियों की सहायता से व्हाइट शीट के ऊपर रखेंगे, ताकि हमें पैटर्न अच्छे से दिखाई दे सके। फिर इस प्लास्टिक शीट के किनारे में ड्रिल कर देंगे। इसे आयताकार फ्रेम का रूप देने के लिए रूबिक क्यूब का इस्तेमाल करेंगे और इस पर तांबे की तार को 50 बार लपेट देंगे। धीरे से रूबिक क्यूब को हटा लेंगे, जिससे 50 फेरों वाली तांबे की तार की आयताकार फ्रेम तैयार हो जाएगी। इसे ग्लू की सहायता से फिक्स कर लेंगे ताकि फ्रेम हिले ना। ईंट से टेप की सहायता से मजबूती दे देते हैं। अब इस तांबे की फ्रेम में बैटरी की सहायता से विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। और इसके चारों ओर लोहे का चूर्ण डाल देते हैं। हम देखते हैं कि ये लोहे का चूर्ण इस तांबे की तार के चारों तरफ फैल गया है। अब धीरे-धीरे हम इस शीट को ठोकते जाते हैं। जब धीरे-धीरे शीट को ठोकते हैं तो हमने देखा कि ये लोहे का चूर्ण तांबे की तार के चारों ओर एक निश्चित पैटर्न, एक निश्चित आकृति में अरेंज हो रहा है। ये चुंबकीय बल रेखाओं को दर्शाते हैं जो तार के चारों ओर समकेंद्रीय वृत्त के रूप में प्राप्त होती है। चुंबकीय क्षेत्र को बताने के लिए चुंबकीय सुई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके पास यदि हम एक चुंबकीय सुई रखें और इसके शीर्ष की दिशा देखें तो वह एक वृत्त के रूप में आगे बढ़ेगी और इसका आरेख बनाएं तो यह भी एक समकेंद्रीय वृत्त के रूप में प्राप्त होता है। वैसे भी हम ये जानते हैं कि चुंबकीय बल रेखाएं बंद वक्र का निर्माण करती हैं, अतः यह चालक के चारों ओर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र को ही दर्शाते हैं। इस क्रियाकलाप से हमने यह भी जाना कि चुंबकीय सुई को तार से दूर ले जाने पर चुंबकीय सुई में विक्षेप कम हो गया, अतः चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता तार से दूर जाने पर घट जाती है।
साथ ही तार में धारा की दिशा बदलने पर चुंबकीय सुई भी विपरीत दिशा में विक्षेपित होती है। अतः उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भी तार में बहने वाली धारा की दिशा पर निर्भर करती है। तो इस एक्सपेरिमेंट से बच्चों ये स्पष्ट हुआ कि तार के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा था कुछ एरिया तक। आपने देखा कि लोहे का चूर्ण एक विशेष आकृति में अपने आप को अरेंज कर लिया और ये बंद वक्र के रूप में दिख रहा था। तो हम यूँ कह सकते हैं किसी भी चालक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र बंद वक्र के रूप में होता है और उस तार के लंबवत होता है।
बच्चों, हमने अभी पढ़ा कि जब किसी चालक में विद्युत धारा का प्रवाह होता है तो उस चालक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र बनता है। क्योंकि यह चुंबकीय क्षेत्र विद्युत धारा के प्रवाह से बनता है, इसलिए इसे विद्युत चुंबकीय क्षेत्र भी कहते हैं। तो चलो क्यों ना हम इसे करके देखें। इसके लिए चालक के रूप में देखिए हमने ये तांबे की छड़ ली हुई है और यहाँ पर इस छड़ के दो जगह पर, दो सिरों पर हमने दो तार जो है वो सेफ्टी पिन की सहायता से जोड़ दिए हैं। इसकी सहायता से हम क्या करेंगे, विद्युत धारा का प्रवाह करेंगे और छड़ को इस प्रकार व्यवस्थित कर लिया है कि ये हिले डुले नहीं। हमें यह ज्ञात करना है कि जब हम इस चालक पर विद्युत धारा का प्रवाह करेंगे तो इसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र बनेगा या नहीं। तो इसके लिए हमें मदद करेगी ये चुंबकीय सुई। चुंबकीय सुई, ये जो तीरनुमा चुंबकीय सुई आपको दिखाई दे रही है, जब यह चुंबकीय क्षेत्र में होती है तो इसमें विक्षेप दिखाई देता है। तो हम एक काम करते हैं, इस चुंबकीय सुई को चालक के पास में यहाँ रख देते हैं। ठीक है, अब देखिए, अभी आप ध्यान से देखिए तो चुंबकीय सुई जो है वो यहाँ पर देखिए स्थिर अवस्था में हमें दिखाई दे रही है। ये स्थिर अवस्था में है। अब हमें क्या करना है, इस चालक पर विद्युत धारा का प्रवाह। लेकिन उससे पहले बच्चों ये बात ध्यान रखें कि जो शालाओं में और घरों में स्विच बोर्ड में जो विद्युत धारा प्रवाहित होती है वो 220 से 240 वोल्ट के बीच में होती है और हमें यहाँ 12 वोल्ट से कम विद्युत धारा के प्रवाह की आवश्यकता है। तो इसलिए हमने यहाँ पर ये ट्रांसफार्मर यूज किया है। ये ट्रांसफार्मर इस स्विच बोर्ड से जो इसे ऑन करने से जो 240 वोल्ट की विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है उसे 12 वोल्ट की विद्युत धारा में परिवर्तित कर देगा और इसमें प्रवाहित करेगा। ठीक है, तो चलिए विद्युत धारा का प्रवाह करते हैं। इसके लिए हम ये स्विच को ऑन कर लेते हैं। ये देखिए, ये विक्षेप दिखाई दिया आपको, चुंबकीय सुई में ये विक्षेप आपने देखा।
अब इसे बंद कर लेते हैं फिर से। ये देखिए, ये वापस अपनी स्थिति में आ गया। तो हमने देखा कि जब चालक पर विद्युत धारा प्रवाहित हुई तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र बना, जिसके कारण चुंबकीय सुई में हमें विक्षेप दिखाई दिया।
जिस तल में आप तार रखेंगे, चुंबकीय क्षेत्र उस तार के लंबवत तल में होगा। क्योंकि यहाँ इस एक्टिविटी में भी आपने देखा कि आपने तार को एक प्लास्टिक की शीट पर लगाया था और ये तार प्लास्टिक की शीट पर लंबवत थी और उसी में ही ये लोहे का चूर्ण गोल गोल आकार में अरेंज हुआ था। तो इससे साबित होता है कि चुंबकीय क्षेत्र चालक तार के लंबवत होता है और बंद वक्र के रूप में होता है। पर इसकी दिशा कैसी होगी? इसकी दिशा बताने के लिए हम राइट हैंड के थंब रूल का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम,
राइट हैंड थंब रूल। इसके अनुसार एक धारावाही चालक को दाएँ हाथ से इस प्रकार पकड़ो कि अंगूठा धारा की दिशा में हो, तो उंगलियों को जिस दिशा में मोड़ना पड़ता है वही चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा होती है।
तो इस प्रकार बच्चों, राइट हैंड के नियम के अनुसार हम किसी भी चालक तार के चारों ओर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात कर सकते हैं। बच्चों, अभी हमने देखा कि चालक तार के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र कैसा होता है। अब इसी चालक तार को मैं पकड़कर मोड़ दूं और इसे एक वृत्त के रूप में बना लूं तो इसके चारों तरफ भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। पर यह चुंबकीय क्षेत्र कैसा होगा, इसकी दिशा कैसी होगी, इसको जानने के लिए आइए चलो एक और एक्टिविटी करते हैं।
बच्चों, सबसे पहले हम वृत्ताकार रिंग बनाएंगे, यानी कि एक वृत्ताकार लूप बनाते हैं। और एक वृत्ताकार लूप से यदि हम प्रयोग करें तो इसका चुंबकीय क्षेत्र इतना स्ट्रांग नहीं होगा, इसलिए हमको नोटिसेबल परिणाम प्राप्त नहीं होंगे। इसलिए हम इस वृत्ताकार लूप के कई फेरे ले लेते हैं, यानी कि एक वृत्ताकार कुंडली बना लेते हैं। आइए देखते हैं कि इस एक्टिविटी को करने के लिए हमें किन-किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। हमें कैरम की कुछ गोटियां चाहिए जिसे हम स्टैंड की तरह इस्तेमाल कर सकें, एक प्लास्टिक शीट चाहिए और तांबे की तार चाहिए। और हमारे घर का पुराना डीवीडी केस ले लेते हैं। इस डीवीडी केस को हम बराबर से बीच से दो भागों से काट देते हैं और इसी के दोनों छोरों को मार्क करते हुए हम प्लास्टिक की शीट पर दो छेद बना लेते हैं। अब इस डीवीडी को हम इस प्लास्टिक की शीट पर ग्लू टेप की सहायता से फिक्स कर देते हैं।
और तांबे की तार को अब इस डीवीडी के चारों तरफ़ लपेटना शुरू करते हैं। हम तांबे की तार को 30 से 50 बार लपेट सकते हैं, क्योंकि यदि हमने 30 बार लपेटा है, इसका अर्थ ये होगा कि यह 30 फेरों वाली वृत्ताकार कुंडली एक फेरे वाली वृत्ताकार लूप से 30 गुना ज़्यादा प्रभावशाली होगी। तो इस प्रकार हमने यहाँ पर 30 फेरों वाली वृत्ताकार लूप की एक कुंडली ले ली है। हम लोहे के चूर्ण को इस प्लास्टिक शीट पर इस वृत्ताकार कुंडली के चारों तरफ़ डाल देते हैं और इसमें से धारा प्रवाहित करते हैं। धीरे-धीरे हम इस प्लास्टिक शीट को ठोकते जाते हैं। हम देखेंगे कि ये लोहे का चूर्ण एक विशेष आकृति में खुद को अरेंज कर लेता है और यही चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा है। इस आकृति को हम यदि ध्यान से देखें तो कुंडली के फेरों के पास ये समकेंद्रीय वृत्तों के रूप में है, जबकि कुंडली के सेंटर में ये समांतर रेखाओं के रूप में है। यदि इसे हम कंपास नीडल की सहायता से बनाएँ तो हम देखेंगे कि कंपास नीडल ये कुंडली के परिधि पर गोल गोल घूम रही है, यानी कि एक वृत्त के रूप में ये घूम रही है और इसीलिए यहाँ पर चुंबकीय बल रेखाएँ समकेंद्रीय वृत्तों के रूप में है, जबकि केंद्र पर यही चुंबकीय सुई सीधी बल रेखाएँ बनाती हैं और इस प्रकार का पैटर्न हमें प्राप्त होता है और ये चुंबकीय बल रेखाओं को दर्शाता है इस धारावाही वृत्ताकार लूप के लिए। इस धारावाही वृत्ताकार लूप में हम देखें तो चुंबकीय सुई वृत्त के पास लाने पर अधिक विक्षेपित होती है और वृत्त से दूर ले जाने पर इसका विक्षेप कम हो जाता है। इसका अर्थ ये है कि इस वृत्ताकार लूप के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र प्रबल है, जबकि हम इस चुंबकीय सुई को दूर ले जा रहे हैं और विक्षेप कम प्राप्त हो रहा है। इसका अर्थ ये है कि इस वृत्ताकार लूप से दूर जाने पर चुंबकीय क्षेत्र का मान दुर्बल होते जाता है। हमने देखा कि यह वृत्ताकार कुंडली प्लास्टिक तल के लंबवत रखी गई थी और इसी तल पर हमको चुंबकीय बल रेखाएँ प्राप्त हो रही थी। इसका मतलब ये है किसी भी धारावाही वृत्ताकार लूप के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र उस कुंडली के तल के लंबवत तल में प्राप्त होता है।